Hello everyone, welcome back to the YouTube channel. और आज हमारे पास आ गई है Harley Davidson 440X, जैसा कि आप लोग पीछे देख सकते हैं। और पूरी बाइक के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, इसके फीचर्स, इसकी क्लासिफिकेशन, जो जो इसमें सब कुछ आपको डिटेल में बताएंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले आ जाते हैं बाइक की बॉडी डिज़ाइन पे। पूरा पूरा बॉडी डिज़ाइन जो है हार्ले का एकदम ऑथेंटिक हार्ले की वाइब दे रहा है आपको। पूरी मोटी चेसी आप देख सकते हैं, यहाँ से लेके पूरा जो साइड पैनल्स और टेल का लुक है पूरा Harley Davidson का आपको फील देगा, क्योंकि बाइक ही Harley Davidson की है। हीरो के साथ कोलैबोरेशन में ये बाइक लॉन्च हुई है इंडिया में Harley Davidson 440X के नाम से। साइलेंसर भी इसका देख सकते हैं काफ़ी मोटा है और इसकी साउंड जो है काफ़ी बढ़िया है। आपको अभी थोड़ी देर में साउंड भी सुनाते हैं बाइक की। और इंडिकेटर्स भी रेट्रो Harley Davidson वाले। अब ध्यान से देखेंगे तो इस पर Harley Davidson का साइन भी बना हुआ है, चारों इंडिकेटर्स पे बना हुआ है, और पीछे वो एक रेट्रो गोल लैंप जैसा। और ग्रैब रेल्स भी बाइक में दी हुई है। एक कंफर्टेबल लॉन्ग सीट आती है बाइक में। पीछे की तरफ एक मोटा 130 सेक्शन का एमआरएफ का टायर मिल जाता है आपको। साइलेंसर में नीचे देखेंगे तो एक बहुत बड़ा सा अंडर बेली पैन आ जाता है और हार्ले का पूरा इंजन आता है इसमें 440 सीसी का, जो कि काफ़ी बड़ा है साइज़ में आप देख सकते हैं। फ्रंट में आपको पूरी एलईडी हेडलाइट मिल जाएगी जिसमें Harley Davidson लिखा हुआ है। और यहाँ भी जो फ्रंट सस्पेंशन है वो आपको पूरा यूएसडी फोक्स मिल जाते हैं। हाथ मेरा देख सकते हैं, इतने मोटे यूएसडी फोक्स इसमें आपको मिल जाते हैं, मतलब टूरिंग में आपको एकदम कंफर्ट रहने वाला है बाइक में। और फ्रंट मडगार्ड जो है वो भी मेटल का है और बॉडी का टैंक भी मेटल का है, साइड पैनल भी मेटल का है और फेंडर भी मेटल के हैं। पूरी बाइक मेटल में मिलेगी आपको, कहीं भी प्लास्टिक नहीं मिलेगा। अब आ जाते हैं बाइक की ब्रेकिंग के बारे में। बाइब्री के कैलिपर्स दिए हुए हैं इसमें, बहुत ही बढ़िया इसकी ब्रेक्स लगती हैं। दोनों में डिस्क आता है और एबीएस के साथ ये बाइक आती है। और लिक्विड कूल्ड इंजन आता है इसमें, साइड माउंटेड रेडिएटर दिख जाएगा आपको। अब आ जाते हैं बाइक के मीटर की तरफ और बाइक के फीचर्स की तरफ। तो बाइक में चाबी लगाते हैं और आपको तो ऐसा कुछ लोगो आता है बन के स्टार्टिंग में और फिर मीटर आता है। मीटर कंसोल में आपको टाइमिंग, आरपीएम और स्पीड और गियर पोजीशन इंडिकेटर और ओडोमीटर सब आपको देखने को मिल जाएगा। सारी इन्फॉर्मेशन इस पर डिस्प्ले हो जाती है। हज़ार्ड इसमें भी आता है, आप एक वन टैप ऑफ कर सकते हैं हज़ार्ड। फ्यूल लेवल इंडिकेटर भी बाइक में देखने को मिल जाता है, side stand indicator, engine check light और हार्ले का बैज। उसके बाद आपको बाइक की साउंड सुनाते हैं एक बार, जो कि काफ़ी बढ़िया आती है।
तो ये साउंड थी, नॉर्मली साउंड है, बिना किसी एग्जॉस्ट के इतना बढ़िया साउंड दे रही है ये बाइक। बैंड पाइप आप इसका देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है ये भी। और उसके बाद फ्रंट की हेडलाइट की डीआरएल ऐसी जलती है कुछ इग्निशन ऑन पे, और अलॉय में स्पोक्स कुछ इसके ऐसे देखने को मिल जाते हैं आपको। इग्निशन ऑन होने के बाद टेल लैम्प का भी लुक कुछ ऐसा रहता है, कंप्लीट कुछ ऐसा लुक आता है बाइक में। अब आ जाते हैं बाइक के स्विच गियर्स के बारे में बात कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे आपको यही मिल जाएगा इग्निशन ऑन का, फिर इसी पे सेल्फ का स्विच मिल जाएगा आपको, और बंद कर देते बाइक को। उसके बाद यहाँ पे आपको मीटर में टॉगल करने के लिए सारी स्विचेस यहीं पे मिल जाएंगी मेन्यू में जाने के लिए। आप यहाँ पे ट्रिप देख सकते हैं, टाइम देख सकते हैं अपना। उसके बाद बी फ्यूल की रेंज आप इसमें देख सकते हैं। उसके बाद डिवाइस की सर्विस आप देख सकते हैं, डेट देख सकते हैं कब सर्विस हुई थी लास्ट। ये कुछ फीचर्स हैं बाइक में। और मेन बैक आने के लिए आप ये बटन दबाएंगे, आप बैक आ जाएंगे, और टॉगल करने के लिए ये बटन रहेगा। तो ये था हमारा वीडियो harleydavidson 440x के ऊपर। और अगर आप Prayagraj से हैं और आप ये बाइक लेना चाहते हैं तो हमारे शोरूम में shivani motors में इसकी प्री बुकिंग चालू भी हो चुकी है आप। और ये इलाहाबाद में पहली बाइक है जो हम लोग के पास आ चुकी है shivani motors में। अगर आप लोग को इस बाइक रिलेटेड कोई भी डिटेल या जानकारी चाहिए तो आप लिंक में दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ये था आज का हमारा वीडियो। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो कर दीजिए लाइक। Thanks for watching. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। और अगला वीडियो जो आने वाला है इस बाइक के बारे में आने वाला है, इसकी ऑन रोड प्राइसिंग और फाइनेंसिंग स्कीम से रिलेटेड, तो चैनल पे बने रहिए। Thanks for watching.